तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अब टू नंबर को लिखूंगा तो लिखा जाएगा, तो करेक्टर लिखने की कोशिश करूँगा वो मैं नहीं लिख सकता। और यहाँ पे हम लोग सिक्स, सिक्स एंड फोर टेन, तो इसको ऐड पे क्लिक करते हैं, answer is equal to ten.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इलेक्टसॉफ्ट। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।
इस वीडियो में हम लोग ये करेंगे कि दो इनपुट फील्ड्स लेके उनमें हम लोग नंबर्स एंटर करवाएंगे। एंटर करवाने के बाद उन दो नंबर्स को ऐड करवाएंगे। मतलब इस वीडियो में हम लोग एडिशन का प्रोग्राम बनाएंगे यूनिटी के थ्रू। तो उसके लिए सबसे पहले क्या करना है, आप लोगों ने यूआई में जाके यहाँ पे एक इनपुट फील्ड ऐड कर लेना है। इनपुट फील्ड की यूआई ऐड करने के बाद इसे हम थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। उसके बाद इसके कंट्रोल डी करके एक जो है डुप्लीकेट लेके इसको थोड़ा सा नीचे कर देते हैं। उसके बाद हमें चाहिए एक बटन। यूआई के बाद यहाँ पे बटन ऐड कर लें। बटन ऐड करने के बाद इसे थोड़ा सा जो है इस तरह नीचे कर लेते हैं। तो बटन को नाम रख देते हैं हम ऐड, और यहाँ पे इसके टेक्स्ट में भी ऐड कर देते हैं। तो उसके बाद अगली चीज़ हमें चाहिए टेक्स्ट के, जिसमें इन दोनों का एडिशन होने के बाद आंसर जहाँ पे शो होगा। तो यूआई के बाद यहाँ पे हम लोग एक टेक्स्ट ऐड कर लेते हैं और टेक्स्ट को हम लोग जो है उठा के थोड़ा सा नीचे कर देते हैं कि यहाँ पे इसका आंसर शो हो। ओके हो गया। अब दोनों हमारे पास इसमें टेक्स्ट लिखना है हमने। टेक्स्ट लिखने के बाद यहाँ पे ऐड करवाएंगे और नीचे इसका आंसर शो होगा। तो अब हम चलते हैं स्क्रिप्ट की तरफ। यहाँ पे new create new C sharp script, इसका नाम लिख देते हैं एडिशन। उसके बाद स्क्रिप्ट को ओपन कर लेते हैं। जैसे ही स्क्रिप्ट ओपन हो जाए यहाँ से आप इस चीज़ को रिमूव कर दो, क्योंकि ये फ़िलहाल हमें ये जो बाय डिफ़ॉल्ट इसके दो फंक्शंस आते हैं वो हमें नहीं चाहिए। तो यहाँ पे हम लोग कर रहे हैं यूआई पे काम, तो using Unity engine dot UI, और यहाँ पे हम लोग जो है ऐड कर लेते हैं सीरियलाइज फील्ड।
और हमें वहाँ पे हमारे पास जो हैं दो इनपुट फील्ड्स हैं, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे इनपुट फील्ड, और इनपुट फील्ड हमारे पास दो हैं, तो हमने ये जो है ऑब्जेक्ट बना लिया है, तो उसके क्लास का नेम लिख लिया है, उसके बाद ऑब्जेक्ट बना लेंगे। दो हमारे पास इनपुट फील्ड्स हैं, तो यहाँ पे दो, एक पहली जो है पहली का नाम दे देते हैं फील्ड वन, और जो दूसरी है, अब हमारे पास यहाँ पे आप चेक करें दो फील्ड्स हैं, दोनों सेम ही चीज़ हैं, दोनों हमारे पास इनपुट ही फील्ड्स हैं, तो एक ही क्लास का ना नेम लिख के ना उसके दो ऑब्जेक्ट इस तरह से बना लेंगे, इनपुट फील्ड, इनपुट फील्ड वन और इनपुट फील्ड। हमें इसके लिए अलहदा से दो इनपुट फील्ड लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, एक ही फील्ड में जो है हम लोग काम करवा सकते हैं इसका। एक लिख के उसके बाद दो, अब दो इस तरह से हमारे पास दोनों इनपुट फील्ड्स के लिए अलहदा अलहदा से हो गए, हमें दो बार इनपुट फील्ड लिखने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद अगली चीज़ है हमारे पास सीरियलाइज फील्ड और टेक्स्ट। बटन को हम यहाँ पे नहीं लिखेंगे क्योंकि बटन पे हमने सिंपल फंक्शन को कॉल करवाना है, वो हम यूनिटी के अंदर ही करवाएंगे, स्क्रिप्ट में उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो इसे हम लिख देंगे टेक्स्ट व्यू, क्योंकि यहाँ पे हमारा टेक्स्ट शो होगा, तो इसे हम नाम देते हैं, दे देते हैं टेक्स्ट व्यू का। अब उसके बाद क्या होगा, इनको एडिशन करवाना है और इसमें शो करवाना है, वो सारा हम एक फंक्शन के अंदर करवाएंगे ताकि वो पूरा का पूरा फंक्शन एक बटन के ऊपर चले और सारा जो प्रोसेस है वो एक बटन के क्लिक होने पे हो कि यहाँ से वैल्यू उठाए, यहाँ से वैल्यू उठाए, उसके बाद इस टेक्स्ट में शो करवाए। तो हम लोग एक फंक्शन बना लेते हैं पब्लिक वॉइड ऐड का, और फंक्शन बनाने के बाद अब क्या करना है, हमने इस दो इनपुट फील्ड से हमने डाटा उठा के उसको हमने जो है, अब आप लोगों को पता है कि यहाँ पे जो डाटा हमारे पास आता है वो होता है उसमें स्ट्रिंग में, तो हमने उसको इंटीजर में चेंज करना है, क्योंकि हमें जब तक इंटीजर नहीं मिलेगा हम ऑलवेज एडिशन इंटीजर्स की करवा सकते हैं। तो जब तक इंटीजर नहीं होगा हमारे पास हम लोग स्ट्रिंग को ऐड ही नहीं करवा सकते। अब ए प्लस ए लिखेगा वो स्ट्रिंग में आ जाता है, तो वो ऐड एरर दे, दे देगा। तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम उसको पहले स्ट्रिंग को एडिशन में इंटीजर में चेंज करें। जब वो नंबर्स उसके पास इंटीजर में आ जाएंगे उसके बाद हम ऐड करवा सकेंगे। तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं इंट और कोई भी नाम दे देते हैं नंबर, नंबर वन, और इसमें हम लोग क्या करेंगे इंट डॉट पार्स, और इसमें हम लोग जो है वो यहाँ पे आप लोगों को हिंट दे दिया उसने कि स्ट्रिंग चाहिए इसे। स्ट्रिंग कौन सी है, अब इस फील्ड वन की स्ट्रिंग, फील्ड वन डॉट field one dot dot text, मतलब उस फील्ड वन का, इस फील्ड वन का जो हम, हम जो टेक्स्ट इसमें लिखेंगे वो क्या होगा, इस फील्ड वन का टेक्स्ट, टेक्स्ट को इंटीजर में कन्वर्ट कर देगा, वो इंटीजर फिर सेव करवा देगा नंबर वन में। नंबर वन जो है हमने एक इंटीजर दे दिया नंबर वन, इसमें क्या स्टोर होगा, उस फील्ड वन का टेक्स्ट जो कि स्ट्रिंग है, उस स्ट्रिंग को इंट डॉट पार्स क्या करता है, स्ट्रिंग, स्ट्रिंग को इंटीजर में चेंज करता है, तो इसको इंटीजर में चेंज कर देगा और वो इस नंबर वन में सेव करवा देगा। उसके बाद क्या होगा, int number two equal number two में क्या आएगा, इंट डॉट पार्स और यहाँ पे field two dot text, field two के टेक्स्ट को क्या करेगा, इंट में चेंज करके नंबर टू में सेव करवा देगा। अब दो नंबर हमारे पास आ गए हैं, पहले पहली फील्ड में जो ऐड करेगा वो नंबर वन में आ जाएगा, दूसरी फील्ड में जो ऐड करेगा वो नंबर टू में आ जाएगा। ठीक हो गया। उसके बाद हमने क्या करवाना है कि इन दोनों नंबर्स को ऐड करवाना है। तो जो इनका आंसर होगा, अगर दो इंटीजर को हम लोग जो है एडिशन करवा रहे हैं तो उनका आंसर भी इंटीजर में निकलेगा। तो हम लोग क्या कर, कर देते हैं यहाँ पे एडिशन आंसर इक्वल टू वो क्या होगा, नंबर वन प्लस नंबर टू। अब ये देखिए सिंपल सा हमारे पास कि नंबर वन को यहाँ पे जो भी वैल्यू आ रही है इस, इसके थ्रू वो यहाँ पे आ जाएगी, प्लस क्या होगा, यहाँ से जो भी वैल्यू आ रही है इंटीजर में चेंज होके वो यहाँ पे आ जाएगी, और इन दोनों को ऐड करवा के आंसर जो है वो इस आंस के वेरिएबल में सेव सेव करवा देगा। तो अब हमने इस आंस के वेरिएबल को शो करवाना है सिंपल इस टेक्स्ट व्यू में, जो आंसर आ गया है वो यहाँ पे हमारे पास आंसर आ जाएगा, उसको हमने टेक्स्ट व्यू में शो करवाना है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे text view, sorry, text view dot text, उस टेक्स्ट व्यू के टेक्स्ट में क्या शो हो, क्योंकि ये जहाँ पे जो हमारे पास टेक्स्ट व्यू है इसमें हम लोग स्ट्रिंग को शो करवाते हैं, तो सिंपल यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं एडिशन, क्या चीज़ एडिशन, जो मतलब आंसर आया ये, या यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं आंसर, और यहाँ पे प्लस करके यहाँ पे हम लोग बेशक इंटीजर दे दें या स्ट्रिंग दे दें, वो हमारी मर्जी है। तो यहाँ पे हम लोग जो है इस आंसर को लिख देते हैं। इससे क्या होगा कि वो जो आंसर है वो इस टेक्स्ट व्यू में हमारे पास शो हो जाएगा। वहाँ पे पहले लिखा आएगा आंसर, क्योंकि ये स्ट्रिंग है तो एज it is show होगी आंसर, उसके बाद डबल डॉट, उसके बाद एक स्पेस है, स्पेस के बाद उसका इसका जो भी आंसर प्लस होने के बाद आएगा वो यहाँ पे शो होगा। तो सिर्फ इतना सा काम है हमारा। और अब हम लोग क्या करेंगे, उस बटन पे इस फंक्शन को कॉल करवा देंगे।
तो उस बटन पे क्लिक होने पे क्या होगा, पहले वो क्या करेगा, फील्ड वन उठाएगा, उसको इंटीजर में चेंज कर देगा, फील्ड टू से डाटा उठाएगा, नंबर टू में सेव करवा देगा, उसके बाद दोनों को ऐड करवा देगा, ऐड करवाने के बाद सिंपल इस टेक्स्ट व्यू में शो करवा देगा। तो इतना सा कोड था। ये कोड आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं या आप खुद अपने हाथ से लिखना चाहें तो वो आपकी मर्ज़ी है। अब हम लोग क्या करते हैं कि ये स्क्रिप्ट हमारे पास आ गई है। इस स्क्रिप्ट को हम किसी भी जो हमारे पास एक्टिव चीज़ है उस पर लगा देते हैं, बेशक कैमरे पे लगा दें, कैनवस पे, लेकिन ज़रूरी है आप किसी इम्पोर्ट किसी भी चीज़ पे लगा दें, ये ज़रूरी नहीं है। लेकिन अगर कोई स्पेसिफिक टास्क करवा रहे हैं किसी चीज़ पे तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप किसी स्पेसिफिक चीज़ पे लगाएं। फ़िलहाल मैं इसे कैनवस पे लगाता हूँ, किसी भी चीज़ पे लगाते हैं जो थ्रू आउट the game, मतलब गेम जब चल रही है तो वो चीज़ एक्टिव हो, उस पर आप लोगों की स्क्रिप्ट लगी होनी चाहिए। तो कैनवस पे हम चेक कर लेते हैं, स्क्रिप्ट लगी हुई है, यहाँ पे लग गई है। अब इसको क्या चाहिए, फील्ड वन, इनपुट फील्ड वन यहाँ पे वो कह रहा है, यहाँ पे नन है तो पहली हम फील्ड इसमें दे देंगे और उसके बाद जो है फील्ड टू, तो यहाँ से हम उठा के फील्ड टू दे देंगे। अब ये हम यहाँ पे क्यों दे रहे हैं, क्योंकि स्क्रिप्ट में तो उसको पता है कि दो फील्ड्स हैं। अब ये फील्ड्स आ कहाँ से रही हैं, यूनिटी से कैसे आएंगी, इसके साथ अटैच होंगी, वो इसके थ्रू हम बताते हैं। जब यहाँ पे पास कर देते हैं तो स्क्रिप्ट को पता चल जाता है कि ये वाली इनपुट फील्ड पे मैंने काम करना है और ये वाली इनपुट फील्ड पे काम करना है। उसके बाद जो टेक्स्ट इस पे शो होगा उसको हम यहाँ पे पास कर देते हैं। अब ये जो एडिशन का बटन है इस पे ऑन क्लिक पे क्या होगा, हम सिंपल यहाँ पे प्लस करेंगे, कैनवस को उठा के जब इसमें रखेंगे ना तो इस पे क्लिक करेंगे, अब कैनवस पे हमें पता है स्क्रिप्ट लगी हुई है, तो ये नीचे स्क्रिप्ट है, यहाँ पे हम एडिशन के फंक्शन को कॉल कर देते हैं सिंपल। उसको सेव करवा दें कंट्रोल एस से, और अब हम लोग जो है प्ले करके देखते हैं। प्ले करने के बाद यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं फोर प्लस टू और ऐड के बटन पे क्लिक करते हैं तो ये चेक करें नीचे आंसर आपको शो हो रहा है आंसर सिक्स। अब हमें यहाँ पे मसला क्या आता है, मसला ये है कि अब इनपुट फील्ड है यहाँ पे तो वो स्ट्रिंग उठाता है, हम फोर ए लिख देते हैं, यहाँ पे फोर ए, उसके बाद लिख देते हैं यहाँ पे फाइव बी। अब ये तो होगी हमारे पास इंटीजर है, ये तो हमें पता है कि फोर एंड फाइव इंटीजर हैं, इसको चेंज करेंगे तो वो इंटीजर बना देगा, लेकिन ये हमारे पास करेक्टर्स हैं। अब यहाँ पे ये देगा एरर, मैं ऐड कर रहा हूँ फाइव और फोर, ये नीचे एरर आ गया, exception, input string was not is the correct format. हमें उसका फॉर्मेट चाहिए इंटीजर में, लेकिन यहाँ पे जो है स्ट्रिंग आ गया। इसको हम लोग कैसे मैनेज करेंगे, इसको बंद करते हैं, इनपुट फील्ड्स में जाना है। इनपुट फील्ड में जाने के बाद हमें पता है कि हमारी जो इनपुट फील्ड है उसको क्या चाहिए। अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, कंटेंट टाइप, तो यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लूँगा इंटीजर नंबर। दूसरी फील्ड में भी आके यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लूँगा इंटीजर नंबर। अब मैं अगर प्ले करता हूँ, प्ले करने के बाद यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और कोई भी करेक्टर लिखने की कोशिश करूँगा, मैं लिख ही नहीं सकता। मैं क्लिक कर रहा हूँ, क्लिक कर रहा हूँ, नहीं लिख पा रहा, क्योंकि वहाँ पे हमने बता दिया कि इस इनपुट फील्ड को सिर्फ इंटीजर ही चाहिए। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अब टू नंबर को लिखूँगा तो लिखा जाएगा, तो करेक्टर लिखने की कोशिश करूँगा वो मैं नहीं लिख सकता। और यहाँ पे हम लोग सिक्स, सिक्स एंड फोर टेन, तो इसको ऐड पे क्लिक करते हैं, answer is equal to ten. तो इस तरह से आप पूरा का पूरा जो है Calculator भी बना सकते हो, आप अपनी मर्ज़ी है आपकी, तो आप जिस तरह से इन, इस इनपुट फील्ड को यूज़ करना चाहो। तो ये एक छोटा सा कोड था और छोटा सा टास्क था आपका पहला Unity में, तो इसको लाजमी ट्राई करें। और इसमें आ, मैंने एडिशन का बनाया, आप तीन चार बटन बना लें कि यहाँ से डाटा उठाए, उसको एडिशन का आ, अगर वो ऐड पे क्लिक करता है तो एडिशन शो हो, अगर मैं सब्ट्रैक्ट वाला बटन दबाता है तो उससे सब्ट्रैक्शन हो, अगर मल्टीप्लिकेशन का बटन दबाता है तो मल्टीप्लिकेशन हो। तो ये आपकी अपनी तरीके से जो है एक छोटा सा आपके लिए टास्क है कि आप ये काम करें, एक छोटा सा calculator addition, multiplication, subtraction and division का Calculator बनाएं और उसकी एप्लीकेशन को आप एक्सपोर्ट करें। तो अगर एक्सपोर्ट का नहीं पता चलता आपको तो कमेंट में पूछ लें, वो भी आप लोगों को बता देंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।